एक बार फिर से आपका स्वागत है। स्पंदना पुस्तक का तेरहवां अध्याय, जिसका पहला पार्ट हमने पढ़ लिया था, दूसरा भाग हम पढ़ने जा रहे हैं। पहले भाग में हमने पढ़ा कि सूरजमल ने किस प्रकार से अपने देश की रक्षा के लिए क्या क्या नहीं किया, सब कुछ किया, क्योंकि ये जो राजस्थान की भूमि है वीरों और वीरांगनाओं की भूमि इसलिए ही नहीं कहते क्योंकि यहाँ पर इन वीरों ने ये कार्य करके भी दिखाया है। महाराणा प्रताप से छत्रपति शिवाजी महाराज से चा अन्यत्र महाराजा सूरजमल एव स वीर ये उत्साह है, साहस है, चातुरी, दृढ़ता दिबलेन मुगल साम्राज्य से ऊपरी प्रत्यक्ष प्रत्यक्षम प्रहारम अकरोत। महाराणा प्रताप, छत्रपति शिवाजी महाराज चा अन्यत्र और उनके अलावा महाराज सूरजमल है एव ही स वह वीर ये जो उत्साह है, साहस, चातुरी और दृढ़ता आदि के कारण मुगल साम्राज्य पर प्रत्यक्षम प्रत्यक्ष रूप से उन्होंने प्रहार किया है। ये जो छत्रपति शिवाजी और महाराणा प्रताप हैं, ये इनके अलावा एक सूरजमल ही एक ऐसा एक योद्धा, वीर योद्धा था जिन्होंने अपने साहस चातुर्य के द्वारा उन पर प्रत्यक्ष रूप से प्रहार किया। तत्समक्षम मुगलानाम अहंकार से अनेक वारम पराजय अभवत है। उनके सामने मुगलों ने अपने अहंकार को अनेक बार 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 यानी अनेक बार उनके पराजय को स्वीकार किया, उन्होंने उनको पराजित किया। अहंकार के उनके जो अहंकार था उनको अनेक बार उनकी पराजय हुई। मीर बख्शी सलावत खान सदृश शासको अपि तेन स संधि करोति। मीर बख्शी सलावत खान भी इसका एक उदाहरण है, एक शासक था जो इनके साथ संधि करते हैं, जो सूरजमल के साथ उन्होंने संधि की। यद्य आधारभ्य अहम अद्य आरंभे, आज से ही अहम मैं पीपल वृक्ष छेदनम, पीपल का जो वृक्ष है उसको काटना, गोहननम गायों की हत्या करना, मंदिरा विध्वंसनम मंदिरों को विध्वंस करना, च नेव करिष्यामि कभी नहीं करूंगा। न नेव है ना, नेव का संधि विच्छेद न प्लस एव होगा, यहाँ पर वृद्धि संधि का प्रयोग किया गया है। तो ये क्या कह रहा था कि एक मीर बख्शी जो सलावत खान है वो शासक, उन्होंने इनके साथ संधि आरंभ की कि मैं <clears throat> पीपल वृक्ष को नहीं काटूंगा, गायों की हत्या नहीं करूंगा और मंदिर हैं उनका विध्वंस कभी नहीं करूंगा। इदम सूरजमल से प्रभावशालीनताया एक निदर्शनम, जो ये जो जो सूरजमल है इनकी प्रभावशीलता ही थी, उसी का एक उदाहरण है कि उनके उनसे भय के कारण है उन्होंने ये कार्य करना छोड़ दिया। नहीं तो पीपलों को काटना, गायों की हत्या करना और मंदिरों का विध्वंस करना ये मुगल शासकों का, का पहला कुकृत्य था।
तदानीन तदानींतन न कोपि भारतीय शासक मल्लेन तुल्य दृश्यते। क्या इस प्रकार से ये बता रहे हैं कि उस समय कोई भी भारतीय जो शासक था ना, न को भी भारतीय शासक है मल्लेन तुल्य दृश्यते, जो सूरजमल था उनके समान वीर कोई नहीं दिखाई दे रहा था, उनके समान उनसे लड़ने वाला कोई नहीं था। अष्टादश शताब्दस्य प्रायशः सर्वे अपि इतिहा इतिहासज्ञा वृत्तांत लेखकाः मुक्त कंठ प्रशंति। अठारहवीं जो शताब्दी थी उसमें प्रायशः प्राय सर्वे अपि सभी इतिहासज्ञ इतिहासकार वृत्तांत लिखने वाले लेखक ने उनकी मुक्त कंठ से प्रशंसा करे करते हैं। उनकी प्रशंसा सभी जो लेखक हैं उनकी प्रशंसा करते हुए दिखाई दे रहे हैं। सभी ने उनकी प्रशंसा की कि ये एक महान राजा सूरजमल था। जाट जातो सूरजमल तदेव स्थानम दते यत् खलु स्थानम विदेशीयेषु प्लेटो नेपोलियन लूथर इत्यादि नाम अस्ति। जाट जाति में सूरजमल का स्थान वैसा ही है, यत खलु जो स्थान, यत खलु स्थानम जो निश्चय जो स्थान है, विदेशीयेषु विदेशों में प्लेटो नेपोलियन लूथर इत्यादि नाम अस्ति। जाट जाति में जिस प्रकार से विदेशों में प्लेटो नेपोलियन और लूथर हैं, उसी प्रकार से जाट जाति में सूरजमल का स्थान भी उन्हीं के स्थान है, उन्हीं के समान है। कश्चित एक लेखक तु तम जाट प्लेटो इति विरुद्धेन भूषित वाने। कश्चित कोई एक लेखक है उसके द्वारा कहा गया तम जाट प्लेटो, उनको जाटों का प्लेटो के नाम से उनके नाम दिया है कि ये जाट प्लेटो है, इस नाम से उनको सुशोभित किया है, ये घोषणा की है कि उनके द्वारा ये कहा गया है कि ये जाट प्लेटो है। हिंदू इतिहास तम अठारह अष्टादश शताब्दस्य कनिष्क इति मुसलमानस्य तम अंतिम प्रतापी हिंदू नरेश इति घोषितवन्तः। हिंदू इतिहास में भी ये लिखा गया है कि अठारहवीं शताब्दी में कनिष्क कनिष्क इति मुसलमान और मुसलमानों के द्वारा, कनिष्क और मुसलमानों के द्वारा उनको अंतिम हिंदू प्रतापी नरेश हिंदू इति घोषित उनके द्वारा घोषणा की गई कि ये अंतिम हिंदू प्रतापी राजा के रूप में उनको घोषित किया कि ये अंतिम हिंदू प्रतापी राजा है। औपचारिक शिक्षा रहितो अपि सूरजमल्ल वस्तुतः समकालीनेषु वीरेषु भीमे नीतिज्ञेषु कृष्ण अर्थशास्त्रज्ञेषु कौटिल्ये आसीत इति मन्यते। औपचारिक शिक्षा से रहित होते हुए भी सूरजमल वस्तुतः समकालीनेषु उस समकालीन में वीरेषु वीरता में भीम के समान, नीतिज्ञेषु कृष्ण नीतियों में कृष्ण के समान, अर्थशास्त्रज्ञेषु कौटिल्य और अर्थशास्त्र में कौटिल्य के समान इनको माना गया है।
आसीत इति मन्यते। ये माना गया है कि ये वीर में तो भीम के समान बलशाली है, किसी से भय भीत नहीं होता है, और नीतियों में कृष्ण के समान, और जो आर्थिक, जो अर्थ खर्च करना किस प्रकार से व्यवस्था जमानी, उसमें तो अर्थशास्त्र में कौटिल्य के समान बताया गया है। तो जो तीनों ही नाम बताए गए हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है, इतिहास में ये बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। सैयद गुलाम अली नकवी स्वीय इमादुस्तादाद इत्याख्ये ग्रंथे लिखितं यद राजनीति राजस्वस्य नागरिक न्यायस्य च प्रबंध नैपुण्ये आसफजाह बहादुर निजाम विहाय हिंदुस्ताने तत्समये नेकोपि कश्चित् तत्तुल्ये आसीत्। सैयद गुलाम नकवी स्वीय उनके द्वारा लिखा गया एक उर्दू का जो एक है, उनका द्वारा ग्रंथ लिखा गया है इमादुस्तादाद इत्यादि, इस ग्रंथ में लिखा गया है ये तो राजनीति, उस राजनीति में लिखा गया है राजस्व से, अपने राज्य की जो राजस्व, राजनीति के जो राजस्व के में बताया गया है, राजस्व नागरिक न्याय, नागरिकों का न्याय करने में, प्रबंध ने, प्रबंध की निपुणता में एक मुस्लिम जो शासक है आसफजा बहादुर निजाम, उनको छोड़ करके इनके समान न को अपि कश्चित तत्तुल्य आसीत, उनके समान कोई नहीं है भारत में यानी हिंदुस्तान में। इनके समान है किस चीज़ में, राजनीति में, राजस्व यानी राजस्व के मामले में, और नागरिक न्याय में और प्रबंध की निपुणता में इनके समान दूसरा भारत में यानी हिंदुस्तान में कोई नहीं है। बहुत ही अच्छी बात यहाँ पर देखने को मिल रही है कि इनके समान है कोई भी नहीं है। इल्ला न देणी आपनी इति मातृशिक्षा पालयन। इल्ला, इल्ला का मतलब होता है पृथ्वी यानी जमीन, अपनी भूमि का टुकड़ा, न देनी अपनी, अपनी भूमि का टुकड़ा किसी को भी नहीं देना चाहिए। इल्ला न देनी आपनी इति मातृ शिक्षा पालयन, इस प्रकार की मातृ जो शिक्षा है उसका पालन करते हैं कि इल्ला न देनी, अपनी भारत भूमि, अपनी मातृभूमि नहीं देनी चाहिए। इस मातृ शिक्षा का वो पालन है करते हुए धर्माद ही युद्धात श्रेयो अन्यते क्षत्रिय से ना विद्यते, धर्मपूर्वक ही युद्ध श्रेय कर, मतलब मुख्य है, अन्यते क्षत्रिय से न विद्यते। गीता में भी ये कहा गया है धर्मपूर्वक युद्ध करना चाहिए, इसके अतिरिक्त क्षत्रिय से न विद्यते, क्षत्रिय के लिए दूसरी कोई चीज़ नहीं है। इति गीतोपदेश है, ये गीता में भी कहा गया है कि अपने जो धर्मपूर्वक युद्ध करना चाहिए, <clears throat> धर्मपूर्वक युद्ध करता है वीर के लिए <clears throat> सबसे प्रमुख ये होता है कि <clears throat> धर्मपूर्वक युद्ध करे। परिपालन है राष्ट्र धर्म है, गीता में उपदेश दिया गया परिपालन अपने राष्ट्र का धर्म का पालन करते हुए, रक्षणाय प्राणान पापी कृत्य अपि युद्ध माने। मतलब क्षत्रिय के लिए क्या बात बताई गई है, क्षत्रिय के लिए ये बताया गया है, गीता में भी ये कहा गया है स्वराष्ट्र की रक्षा करने के लिए और <clears throat> स्व रक्षणाय प्राणाय पणी करते, अपने प्राणों का बलिदान देकर भी युद्धान मतलब क्या बताया गया है कि राष्ट्र की रक्षा करने के लिए अपने प्राणों का भी बलिदान देना पड़े तो वो श्रेयकर होता है, कल्याणकारी होता है। अब अब राष्ट्र धर्म से रक्षणाय प्राणायन पणी करते अपि युद्धान 25 दिसंबर सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी इति दिवसे रणे चाभिमुक्त होते। राष्ट्र धर्म की रक्षा करते हुए पणीकृत्य अपने युद्ध में 25 दिसंबर सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में चा अभिमुख हते, युद्ध में मृत्यु को प्राप्त हो गए, स्वर्गवासी हो गए। अपने जो राष्ट्र के अपने प्राणों की उन्होंने कभी भी परवाह नहीं की, अपने प्राणों की परवाह किए बिना ही युद्ध में 25 दिसंबर सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में ईश्वर को प्यारे हो गए। अपने राष्ट्र की रक्षा करते हुए अपने प्राणों की बलि उन्होंने देगी। प्रताप इव शिवाजी इव, प्रताप के समान और शिवाजी के समान, बंदा बैरागी इव, बंदा बैरागी के समान, गुरु गोविंद सिंह गौर गुरु गोविंद सिंह के समान, महाराज सूरजमल से परम प्रभाव अद्यापि इतिहास गुंजित इव। प्रताप के समान, शिवाजी के समान, बंदा बैरागी के समान और गुरु गोविंद सिंह के समान महाराज सूरजमल का प्रभाव, महाराज सूरजमल से परम प्रभाव, उनका पर जो परम प्रभाव है आज भी इतिहास में गूंज रहा है। इनका जो हम इतिहास को खोल करके देखें तो ये आज भी गुंजायमान हो रहा है कि महाराज सूरजमल कितने प्रतापी राजा हुए। और <clears throat> कनिष्क ने तो ये भी कहा था, कनिष्क और जो मुस्लिम जो मुगल सम्राट जो सम्राट थे उनके द्वारा ये कहा गया है कि ऐसा प्रतापी राजा नहीं देखा। कहा है कि इनके बाद में हिंदू राजा जो प्रतापी शासक है वो नहीं हुए। बहुत ही ये महत्वपूर्ण पाठ है परीक्षा की दृष्टि से। तो ये जो तेरह का अध्याय है यहीं समाप्त होता है।